हलो गुट मॉनिंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी मैं हूँ हर्बिर सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल स्टेडी 24 ओफिसियल में अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीजे जैनुएन मिलेंगे अगर आप स्पेशल एजुकेटर्स और स्पेशल एजुकेटर्ट टीचर्स हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफी इंपोटेंट रहने वाली है अगर आपने DSSB में एक्जाम दिया है स्पेशल वाला तो आप यह वीडियो जरूर देखें जैसा आप जानते हैं DSSB ने जवाब दिया था कि हम जल्दी ही स्पेशल वाले हैं उनका रिजल्ट डालने वाले हैं लेकिन काफी टाइम बीच जाने के बाद भी अभी तक DSSB ने कोई सुद नहीं ली है जैसा कि आप जानते हैं DSSB का ढुल्मूल रविया अभी भी जा रही है तो सात्यों इसके रिगार्डिंग हमने RTI लगाई थी कि क्या जो स्पेशल वाले हैं उन पे स्टे तो नहीं है क्योंकि एक डर होता है और काफी फ्रेंड्स की डिमांड भी आई थी कि RTI लगाई जाए तो हमारे कुछ सात्यों ने RTI लगाई थी और जो RTI का जवाब आया है वो क्या जवाब है कि अभी कोई उस पे स्टे नहीं है जो स्पेशल वाले जो एक्जाम हुए हैं उन पर कोई स्टे नहीं है और रिजल बहुत जल्दी आने वाला है तो सात्यों उविध यही है कि रिजल बहुत जल्दी आ जाएगा और रिजल जल्दी आता है तो यह आप सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है लेकिन DSSB का जो सिस्टम है बहुत धीरे काम करता है DSSB और जैसा कि आप जानते हैं कि इजरिवाल जी ने भी DSSB मेम से बात करी थी तो उन्होंने सीधा जवाब ये दिया था कि फैब तक रिजल्ट आ जाएगा लेकिन अभी तक रिजल्ट मतलब बहुत धीरे धीरे आ रहे हलाकि कल एक रिजल्ट आया था उमिद यही है कि आज भी एक रिजल्ट आ जाए एक दो रिजल्ट आते हैं और कल कुछ आंसर कीज भी आय थी तो सातियों ये थी खबर तो जो साती Special Educators है Special Education Teachers है तो उनको डरने की जरूरत नहीं है कोई स्टे नहीं है हाला कि केस बहुत सारे चल रहे हैं Special वालों पे लेकिन कोई स्टे नहीं है और उसमें साब तो पर लिखा हुआ है कि रिजल्ट बहुत जल्दी आने वाला है तो सातियों उम्मिद करता हूँ सारे चीजे समझ आयोंगे और अगर आप इस तरह की और भी नियूज पाना चाहते हैं जैनुएन नियूज पाना चाहते हैं तो ये चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजे तो सातियों गुडबाई टेक कियर थेंक यू जैहिन वंदे मात्रम